लॉकडाउन के बाद से ही बंद चल रहे स्कूलों के खुलने का इंतजार किया जा रहा है, जहां प्राइवेट स्कूल बच्चों को ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से पढ़ाई करवा रहे हैं। वहीं सरकारी स्कूलों में इस तरीके की कोई व्यवस्था न होने के चलते बच्चों की पढ़ाई प्रभावित हो रही है। शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे का कहना है कि भारत सरकार की गाइडलाइन का इंतजार है, जिसके बाद राज्य के स्कूल खोल दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के पास एंड्रॉयड मोबाइल फोन न होने के चलते पढ़ाई उनकी बाधित हो रही है। ऐसे में शिक्षक भी बच्चों के प्रति अपनी चिंता व्यक्त कर चुके हैं। उन्होंने कहा कि स्कूलों को लेकर गाइडलाइंस जारी होने के बाद ही राज्य के स्कूलों को खोला जा सकेगा।
हमारे अनेक शिक्षक कोरोना वॉरियर्स बनकर उन्होंने जो मानव जाति के पक्ष में काम किया है, मैं उनको धन्यवाद दूंगा, बधाई दूंगा और मैं उनसे कहना चाहूँगा कि बच्चों के जीवन हमारे लिए बहुत कीमती है। जब तक सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई गाइडलाइन नहीं आती है तब तक अभी स्कूल खोलने में हमको दिक्कत है, लेकिन हमारा प्रयास होगा कि जितना जल्दी हो सकता है स्कूल खुलें ताकि हमारे शिक्षकों को बढ़ाने का मौका मिले। और अधिकांश हमारे शिक्षकों ने चिंता भी जाहिर की है कि जो गरीब बच्चे हैं जिनके पास एंड्रॉयड फ़ोन नहीं है उनको ऑनलाइन एजुकेशन देने में दिक्कत आ रही है। तो मेरे पास कई एग्जाम्पल हैं, पहाड़ के दुर्गम क्षेत्रों का एग्जाम्पल है कि शिक्षक भाई बहन ड्यूटी के अलावा भी जाके उन गाँवों में सीधा सीधा गाँव में जाके बच्चों को पढ़ाने का काम कर रहे हैं।